हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, कुछ दिन पहले, लगभग एक दो दिन पहले मैं अपने चैनल में एक वीडियो अपलोड करा था, जिसमें मैं बताया था कि रांची सदर अस्पताल की तरफ से ANM, staff nurse, block data manager और बहुत सारे पद पर बहाली का अपडेट अखबार में निकाला गया था। तो फाइनली उस समय मैं सिर्फ पोस्ट का नाम आपको बताया था और फीस कितना लगेगा, इसमें कितना क्वालिफिकेशन मांगा गया, वो सब नहीं बताया था। तो चलिए इसका फुल एडवर्टाइजमेंट, जैसा कि मैं आपको बताया था कि ग्यारह जनवरी दो हज़ार उन्नीस को आ जाएगा, तो फाइनली यहाँ पर आ चुका है। तो आज के वीडियो में इसी का अपडेट देंगे। अगर आप फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो हमारे वीडियो को पूरा देखिएगा, पूरा डिटेल इस वीडियो में बताने वाले। तो बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इस रेड बटन पर क्लिक करें और बेल का आइकन ऑन करें ताकि जो भी vacancy से रिलेटेड वीडियो मैं अपलोड करूं आप तक सबसे पहले पहुंच सके।
अब देखिए इसका एडवर्टाइजमेंट जो निकाला गया, असैनिक शल्य चिकित्सा सह मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी रांची की तरफ से निकल कर आ रहा है। जी हाँ, आप देख सकते हैं जिला स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत संविदा के आधार पर नियुक्ति हेतु विज्ञापन यहाँ पर निकाल दिया गया, जिसमें बताया गया कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन अंतर्गत जिला रांची जिला के विभिन्न प्रखंड हेतु संविदा के आधार पर विभिन्न पद पर नियुक्ति हेतु आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। जी हाँ, तो यहाँ पर देखिए आपको हम पोस्ट बता देते हैं सबसे पहले और कितना सीट है वो बता देते हैं। देखिए सबसे पहले ANM के लिए यहाँ पर तेईस सीट बनाया गया, स्टाफ नर्स के लिए तेरह बनाया गया, ब्लॉक डाटा मैनेजर के लिए सात बनाया गया, R M N C H एक काउंसलर के लिए एक बनाया गया, लैब टेक्नीशियन के लिए यहाँ पर तीन बनाया गया, उसके बाद न्यूट्रिशन काउंसलर के यहाँ पर एक बनाया गया, कुक के लिए यहाँ पर चार बनाया गया, डेंटल टेक्नीशियन के लिए यहाँ पर एक बनाया गया, आयुष फार्मासिस्ट के लिए यहाँ पर दो बनाया गया। तो टोटल देखिए सीटों की संख्या पचपन सीट पर यहाँ पर रांची सदर अस्पताल में भर्ती होने वाला है। अब देखिए क्वालिफिकेशन, सबसे इंपॉर्टेंट बात, क्वालिफिकेशन क्या होगा और इसमें आपको पेमेंट कितना मिलेगा प्रति महीना। तो मैं बता दूं इसमें मिनिमम में टेंथ क्लास पास मांगा गया। जी हाँ, तो मिनिमम में टेंथ क्लास पास, जैसे कि आप देख सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको टेंथ क्लास वाला बता देता हूँ। देखिए कुक के लिए अगर आप भरते हैं तो यहाँ पर आपको मैट्रिक पास मांगा गया, उसके अलावा आपका diploma in cooking, hotel management और दो साल का वर्क एक्सपीरियंस आपका मांगा गया मैट्रिक पास वालों लोग के लिए, तभी आप यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई कर सकेंगे। उसके अलावा ANM के लिए टेन प्लस टू के साथ ANM का सर्टिफिकेट मांगा गया है। इसमें आपको सैलरी जो मिलेगा निन्यानवे सौ रुपया, जी हाँ नौ हज़ार नौ सौ रुपया मिलेगा। स्टाफ नर्स के लिए भरते तो टेन प्लस टू के साथ आपका थ्री ईयर का जनरल नर्सिंग मिडवाइफरी का आपका ट्रेनिंग मांगा गया, इसमें चौदह हज़ार तीन सौ रुपया प्रति महीना आपको मिलने वाला है। उसके बाद देखिए ब्लॉक डाटा मैनेजर के लिए अगर फॉर्म को भरते हैं तो यहाँ पर आपको BSc IT, BSc computer science मांगा गया। उसके अलावा experience MS office package, internet use, आपका नॉलेज वगैरह जो इंटरनेट का होता है, एमएस ऑफिस और आपका टाइपिंग हिंदी इंग्लिश का आपका यहाँ पर मांगा गया, तभी आप ब्लॉक डाटा मैनेजर में फॉर्म को भर सकेंगे। आठ हज़ार रुपया प्रति महीना आपको यहाँ पर मिलेगा। उसके बाद देखिए चार नंबर में R M N C H के लिए काउंसलर के फॉर्म को भरते हैं, जहाँ पर मास्टर बैचलर डिग्री अगर आपका होगा तो यहाँ पर आप फॉर्म को भर सकते हैं। साइकोलॉजी या फिर आपका सोशल वर्क में आपका सब्जेक्ट होना चाहिए, होम साइंस भी अगर होगा, हॉस्पिटल एंड हेल्थ मैनेजर में अगर होगा तो यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। वन ईयर का work experience in health sector relative field में आपका मांगा गया है और उसके अलावा कम्युनिकेशन स्किल यहाँ पर मांगा गया है, तो आप फॉर्म को भर सकते हैं। इसमें आपको जो पेमेंट मिलेगा मंथली आठ हज़ार आठ सौ रुपया प्रति महीना आपको मिलेगा। और उसके साथ आप देखिए यहाँ पर पाँच नंबर में लैब टेक्नीशियन के लिए अगर फॉर्म को भरते हैं तो टेन प्लस टू, उसके अलावा आपका इंटरमीडिएट के साथ टेन प्लस टू के साथ देखिए डिप्लोमा इन लैब टेक्नीशियन का आपका यहाँ पर एक साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। और इसमें आपको मानदेय जो मिलने वाला है दस हज़ार चार सौ पचास रुपये प्रति महीना आपको मिलेगा इसमें। उसके बाद नीचे में आप आएंगे, देखिए न्यूट्रिशन काउंसिल के आप फॉर्म को भरते हैं तो यहाँ पर देखिए आपको बेसिक कंप्यूटर स्किल, डिसेबिलिटी आपका जो होगा fluency in local language both written spoken, ये सब आपका मांगा गया है। एबिलिटी टू वर्क टीम, तो ये आपका यहाँ पर क्वालिफिकेशन मांगा गया है। मास्टर डिग्री, बैचलर डिग्री अगर आपका होगा तो यहाँ पर फॉर्म को भर सकते हैं। और इसमें आपको बेसिक कंप्यूटर का ज्ञान, एमएस ऑफिस, इंटरनेट रिलेटिव आपका यहाँ पर होना चाहिए, तभी आप फॉर्म को भर सकते हैं। इसमें बारह हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपया प्रति महीना आपको यहाँ पर पेमेंट मिलेगा। कुक के लिए जैसा कि मैं आपको बताया हूँ, मैट्रिक के साथ आपको दो साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है। इसमें आपको पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति महीना आपको सैलरी मिलेगा। उसके बाद डेंटल टेक्नीशियन के लिए अगर आप फॉर्म को भरते हैं तो डिप्लोमा इन डेंटल टेक्नोलॉजी में आपका यहाँ पर सर्टिफिकेट होना चाहिए। काउंसिल ऑफ इंडिया के जो भी आपका सर्टिफिकेट होगा आप फॉर्म को भर सकते हैं। Registered with DCI state dental council, one year का पोस्ट क्वालिफिकेशन वर्क एक्सपीरियंस भी आपका मांगा गया है, तभी आप यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। पंद्रह हज़ार रुपये प्रति महीना आपको यहाँ पर इसमें मिलने वाला है। नौ नंबर में देखिए आपको आयुष फार्मासिस्ट का यहाँ पर पद पर बहाली का अपडेट निकाला गया, जिसमें डिप्लोमा इन फार्मासिस्ट, जी हाँ डिप्लोमा इन फार्मासिस्ट का आपका यहाँ पर क्वालिफिकेशन होना चाहिए, registered under Jharkhand state pharmacist council का होना चाहिए। उसके अलावा कंप्यूटर का ज्ञान, एमएस ऑफिस, इंटरनेट वगैरह का जानकारी होना चाहिए, तभी आप यहाँ पर इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। छः हज़ार रुपया प्रति महीना आपको यहाँ पर मिलने वाला है। अब देखिए इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आपका एज लिमिट क्या होगा वो बता देते हैं। एक जनवरी 2019 के हिसाब से आपका एज कैलकुलेशन किया जाएगा। जी हाँ, अब देखिए यहाँ पर आपको देख लीजिए, सामान्य वर्ग, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति, जनजाति अगर फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं या फिर महिला लोग भर रहे हैं तो मिनिमम 21 साल होगा और मैक्सिमम जो आपका होगा देखिए अधिकतम आयु सीमा यहाँ जनरल को 35 साल तक बनाया गया। उसके बाद देखिए पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग को सैंतीस साल बनाया गया, एस टी एस सी को 40 यहाँ पर बनाया गया। अगर दिव्यांग होंगे तो यहाँ पर देखिए उनको 40 से 42 45 साल तक के लोग यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकेंगे। महिला सामान्य वर्ग, पिछड़ा वर्ग में अगर आती हैं तो उनको देखिए यहाँ पर 38 साल तक मांगा गया। अगर दिव्यांग में होंगी तो 43 साल तक के लोग यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई कर सकेंगे। और यहाँ पर देखिए संविदा के आधार पर मानदेय विरुद्ध उन्हें कार्य करने हेतु अनुबंधित किया जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आपको संविदा के आधार पर बहाली होगा, अनुबंध के आधार पर आपका होगा। उपरोक्त सभी पद जिला स्तरीय आरक्षण रोस्टर होगा। जी हाँ, तो यहाँ पर यह भी बताया गया है कि जिला स्तरीय आरक्षण रोस्टर अनुमान यहाँ पर होगा और संविदा के एक वर्ष के लिए अनुमान होगा। तो एक वर्ष के लिए यहाँ पर आपको लिया जा रहा है और अगर आगे काम रहेगा तो आपको रखा जाएगा, नहीं तो आपको एक महीना का नोटिस देकर हटा दिया जाएगा। तो यहाँ पर यह चीज़ भी बताया गया है। और देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है जो अभ्यर्थी शैक्षणिक योग्यता के साथ सीजीपीए स्कोर कार्ड प्रस्तुत करेंगे उसको यहाँ पर सीजीपीए रूपांतरण चार्ट भी प्रस्तुत करना होगा। तो इस तरह से इसका सिलेक्शन बनाया गया। और देखिए इसमें आप नीचे में स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको बोला जा रहा है चयन का प्रक्रिया। जी हाँ, इसको जान लीजिए, चयन का प्रक्रिया जो बताया गया लिखित परीक्षा के प्राप्तांक के आधार पर किया जाएगा और उसके साथ तकनीकी स्किल टेस्ट भी आपका होगा, तभी यहाँ पर आपका सिलेक्शन होगा। फॉर्म को अप्लाई करने के लिए निबंधन डाक, स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से ही आपको इसे सेंड करना है। जी हाँ, तो यहाँ पर इसी तरह से इसमें आवेदन करने का प्रक्रिया बताया गया है। और आप नीचे में आएंगे तो देखिए आपको आवेदन शुल्क यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जी हाँ, आवेदन शुल्क देखिए यहाँ पर जनरल ओबीसी को 400 लगेगा और एसटी एससी को 200 रुपये लगेगा। और इसका जो भुगतान होगा वो डिमांड ड्राफ्ट के हिसाब से किया जाएगा। जी हाँ, आपको डिमांड ड्राफ्ट बनाना पड़ेगा और आपको भुगतान करना होगा। आपको कोई भी बैंक में जाना पड़ेगा और वहाँ पर आपको बोलना होगा कि मुझे डिमांड ड्राफ्ट बनाना है डिस्ट्रिक्ट हेल्थ सोसाइटी रांची के नाम से। जी हाँ, तो अगर आप 400 का बना रहे हैं तो 400 का आपको डिमांड ड्राफ्ट बनाना होगा, 200 का बना रहे हैं तो 200 का यहाँ पर आपको बनाना पड़ेगा। और अब देखिए लिफाफे के ऊपर क्या-क्या लिखना है वो चीज़ यहाँ पर बताया गया। तो देखिए लिफाफे के ऊपर आपको देखिए यहाँ पर विज्ञापन संख्या सबसे पहले लिखना है, उसके बाद पद क्रम संख्या, पद का नाम। जी हाँ, यहाँ पर पद का नाम आपको लिख देना है, कौन से पद पर आप भर रहे हैं। विज्ञापन संख्या एक ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस हो जाएगा और पद क्रमांक संख्या आपका जो हो जाएगा मैं बता देता हूँ। पद क्रमांक यहाँ पर देखिए आपको वन बाय वन यहाँ दिया हुआ है, जैसे कि ANM 1 में है, उसके बाद स्टाफ नर्स 2 में है, उसके बाद ब्लॉक डाटा मैनेजर 3 में है। तो आपका यहाँ सीरियल जितना होगा वो आपको यहाँ पर डाल देना है। और आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो देखिए आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। जी हाँ, ये एप्लीकेशन फॉर्म है, इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप इसका फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। और इसको फॉर्म भर के भरने के बाद आपको डिमांड ड्राफ्ट बनाकर और इसको स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से सेंड कर देना है। इसका सेंड करने का जो एड्रेस हो जाएगा ये इसका एड्रेस हो जाएगा। देखिए इसको नोट कर लीजिए, असैनिक सल चिकित्सा सह मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी रांची, इस एड्रेस पर आपको सेंड कर देना है स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से। तो आशा करता हूँ वीडियो में सारा कुछ आपको समझ में आ गया होगा। तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों ग्रुप में शेयर कीजिएगा। अगर आपके मन में कोई सवाल होगा तो नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं आपका रिप्लाई करने का जरूर कोशिश करूंगा। और आज के लिए इतना ही अपडेट दूंगा, कल फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए ध्यान रखिएगा अपना। नमस्कार।